नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर ललन कुशवाहा आज आपके लिए लेकर आए हैं और ये छूटा हुआ टॉपिक है जो आपकी क्लास चल रही थी उसमें छूटा हुआ टॉपिक है कॉर्डेटा। कॉर्डेटा या कॉर्डेट्स में देख रहे थे कि कॉर्डेट्स में पोर्शन छूट गया था और वो पोर्शन था PROTOCHORDATA. हमारा जो PROTOCHORDATA है, PROTOCHORDATA है, ये PROTOCHORDATA छूट गया था और इस छूटने की वजह से बाद में पता चला कि ये पोर्शन आपसे किसी कारणवश छूट गया है, ध्यान नहीं दिया था। तो आज इसको लेकर चलते हैं और क्लास काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। और इसको भी बता दें कि जो नोट्स बनाकर पढ़ाने के लिए इसलिए कोशिश हम करते हैं कि पहले नोट्स बनाए जाए तब आपको पढ़ाया जाए, चूँकि ऐसा कोई भी मैटर हम लोगों के पास ना पहुंचे जो यूज़फुल ना हो और फालतू के मैटर पे हम लोग अटके रहें और पता लगा बाद में जो सिलेक्शन है वो सिलेक्शन भी ना हो पाए तो बेकार है इस प्रकार की पढ़ाई का। और डॉक्टर नोट्स परिवार पूरी वो कोशिश करता है जिससे आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाए। तो अगर आप हमें देख रहे हैं, आज ये कोशिश होगी, ये चूँकि ऐप की क्लास है तो आज ये हम सोच रहे हैं बहुत दिनों से आपकी ये क्लास यूट्यूब पर कोई क्लास नहीं हुई है, तो यही क्लास आज यूट्यूब पर भी हम अपडेट करेंगे। तो यूट्यूब पर जाएगी कॉर्डेट्स। तो कॉर्डेटा की बात करते हैं या कॉर्डेट की बात करते हैं तो कहता है जो कॉर्डेट्स होता है evolve during Ordovician period. Chordates जो इवॉल्व हुए, इवॉल्व का मतलब जिनका विकास हुआ। अगर हम पूछेंगे कि कॉर्डेट्स का विकास कब हुआ तो आप टिक करेंगे वहां ऑप्शन को कि ऑर्डोविशियन पीरियड में। किसमें हुआ? ऑर्डो ऑर्डोविशियन पीरियड में। यदि पूछ दे किस इरा में हुआ तो पैलियोजोइक इरा। पैलियोजोइक के कई सारे भाग होते हैं, उनमें से एक भाग है ऑर्डोविशियन पीरियड का, पैलियोजोइक इरा का एक भाग है ऑर्डोविशियन। देखिए हमने इससे पहले जब आपको जियोलॉजिकल साइकिल बताई थी या जियोलॉजिकल टाइम स्केल बताया था तो हमने कहा था पहले आता है इरा, फिर आता है पीरियड और फिर हमने कहा था इपॉक आता है। क्या आता है? इपॉक। हमने कहा था ये क्रम है, इरा के जो भाग है पीरियड, पीरियड के भाग इपॉक है, ये बताया था। तो यहाँ से दो क्वेश्चन जो TGT PGT में पूछे गए हैं, वो पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि कॉर्डेट्स का उदय कब हुआ, तो ऑर्डोविशियन पीरियड में हुआ। अगर ऑर्डोविशियन पीरियड न दिया हो, पैलियोजोइक एरा दिया हो, तो फिर इसको सही करना है। ये कॉर्डेट्स की बात करें। दूसरी बात करता है कि presence of presence of the notochord pharyngeal gland. और कैसे पता लगा सकते हैं कि कौन सा जीव कॉर्डेट है, कैसे पता लगा सकते हैं कि कौन सा जीव कॉर्डेट के अंतर्गत आएगा या कॉर्डेटा के अंतर्गत आएगा, कौन सा जीव आएगा। तो पहले नंबर, अगर पहला अगर उसका लक्षण देखेंगे तो नोटोकार्ड का पाया जाना, नोटोकार्ड की उपस्थिति ये निश्चित करती है कि सामने वाला जो जीव है अगर उसमें नोटोकार्ड है तो हम सिंपली बोल देंगे कि यह जीव जो है वो कैसा है, तो यह जीव कॉर्डेट है।
Pharyngeal gill, pharyngeal gill slits and dorsal tubular nerve cord at any stage. कहता है दूसरा लक्षण होता है फेरेंजियल गिल स्लिट का पाया जाना। अब कहेंगे मनुष्य में तो नहीं, नहीं, फेरेंजियल गिल स्लिट्स का पाया जाना और डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड का पाया जाना एनी स्टेज, यानी भ्रूण से लगाकर वृद्धावस्था तक। कब तक? भ्रूण से लगाकर वृद्धावस्था तक। कब तक? भ्रूण से लगाकर, जब भ्रूण भ्रूणावस्था शुरू होती है, विकास शुरू होता है, तब से लगाकर वृद्धावस्था तक किसी न किसी अवस्था में फेरेंजियल गिल जरूर पाई जाएगी और डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड पाया जाएगा। ये तीन वो लक्षण हैं, इन लक्षणों को अगर हम देख लेते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि सामने वाला जो जीव है वो कॉर्डेटा का सदस्य है या कॉर्डेट है। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, यदि आपको लगता है कि हम TGT PGT के आ, में एक शिक्षक के तौर पर अपने आ, करियर को संवारें, अगर Biology के शिक्षक बनना चाह रहे हैं किसी भी फील्ड में, इवन आप असिस्टेंट प्रोफेसर जूलॉजी या बॉटनी बनने की चाहत रखते हैं, या आप किसी पीएचडी का एंट्रेंस एग्जाम देना चाह रहे हैं, या फिर आप TGT, PGT, LT, GIC, आश्रम पद्धति, KVS, NVS की तैयारी करना चाह रहे हैं, तो बिल्कुल हमारे साथ जुड़ें। हमारा एक ऐप है doctor notes biology, doctor notes हमारा Biology ऐप है, जिसको आप गूगल प्ले स्टोर से, जो गूगल प्ले स्टोर है वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद साइन अप करेंगे। साइन अप जैसे करेंगे, जैसे आप साइन अप करेंगे और वैसे ही आपको ईमेल आईडी, नाम, मोबाइल नंबर मांगेगा और आपको एनरोलमेंट आईडी, पासवर्ड आ जाएगा। हमारी दो प्रकार के कोर्स चल रहे हैं, एक एलटी के नाम से है जो जिसकी मेंबरशिप ओनली 899 है, और एक TGT PGT के नाम से है जिसकी मेंबरशिप 999 है। और जो TGT PGT के नाम से है इसकी जो वैलिडिटी है वो TGT PGT के एग्ज़ाम तक ये वैलिड रहेगा, ये एलटी के एग्ज़ाम तक वैलिड रहेगा। आपको पूरा कोर्स कराना हमारी जिम्मेदारी है, मैं वादा करता हूं, और कि एक भी पॉइंट्स आपसे स्लिप नहीं होने पाएगा। दूसरा, आपने देखा कि जो TGT 2021 की अगर बात करें कि डॉक्टर नोट्स परिवार ने क्या दिया, तो TGT PGT में डॉक्टर नोट्स परिवार के लगभग 70 प्लस, 70 प्लस का मतलब है 75-80 भी हो सकते हैं, मित्र ऐसे थे जो TGT 2021 में सिलेक्ट हुए। और TGT अगर 2016 की बात करें तो लगभग 35 प्लस मित्र सिलेक्ट हुए। अगर PGT की बात करें तो PGT 2021 में 40 लोग लगभग इंटरव्यू गए थे, जिसमें से 15 लोग लगभग फाइनली सिलेक्ट हुए। और ASSISTANT PROFESSOR की बात करें तो 102 लोग सिलेक्ट हुए। अगर उड़ीसा की बात करें तो हमारे एक मित्र हैं बनर्जी साहब, वो सेलेक्ट हुए हैं और उसके अलावा छत्तीसगढ़ में भी सिलेक्ट हुए हैं और राजस्थान में भी लोग सिलेक्ट हुए हैं। तो ये हमारा परफॉर्मेंस है। चूँकि ये कोई कोचिंग संस्थान नहीं है, आप जब जुड़ेंगे तो देखेंगे ये एक परिवार की तरह हम लोग काम करते हैं, ये परिवार की तरह कार्य करता है संस्थान। चूँकि इसमें कोई किराए पर रखे हुए टीचर नहीं होते हैं कि टीचर किराए पर रखे गए हों और कल उनसे ना बने या कुछ पैसों को लेकर बात मतभेद हो, तो यहाँ पैसा कोई मायने नहीं रखता है। एक छोटी सी मेंबरशिप ली जाती है, उसका रीज़न भी बता दें, चूँकि डॉक्टर नोट्स Biology ऐप के संचालन के लिए, सर्वर के खर्चों के लिए, छोटे छोटे खर्चों के लिए एक छोटी सी मेंबरशिप रखी गई है, जिससे ऐप को मेंटेन करना और सर्वर आदि का मेंटेन करना चलता रहे और सारी चीज़ें आपको फ्री मिलती हैं। नोट्स, प्रैक्टिस से डिस्कशन के लिए टेलीग्राम चैनल है, रात में डेली डिस्कशन होता है, जिससे आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होना है। बस आप जुड़ें हमारे साथ और सिलेक्शन लें। अच्छा, अब बात आती है आ, और कैरेक्टर क्या, बाइलेटरली सिमेट्रिकल होता है। बाइलेटरली सिमेट्रिकल का मतलब क्या होता है? बाइलेटरल सिमेट्रिकल का अगर बात करें तो बाइलेटरल सिमेट्रिकल का मतलब हुआ कि हम जैसे हम हैं, मैं अपनी बात करूं या किसी मनुष्य की, तो बाइलेटरल सिमेट्रिकल, अगर केवल ये वाला एंगल अगर ऐसे काटा जाए खड़ा खड़ा, तो देखेंगे एक आंख इधर आ जाएगी, एक आंख इधर, आधी नाक इधर, आधी नाक इधर, आधा माउथ इधर और आधा सीने का हिस्सा अलग, आधे पैर, एक पैर इधर, एक पैर, तो मतलब दो भाग काट सकते हैं। तो इस प्रकार की सिमेट्री को बाइलेटरल सिमेट्री के नाम से जानते हैं। एक आता है रेडियल सिमेट्री। कौन सी आती है? Radial symmetry. रेडियल सिमेट्री क्या होती है? रेडियल सिमेट्री की बात करते हैं तो किसी भी को अगर दो बराबर भागों में काटना है तो किसी भी एंगल से, मतलब चाहे चाकू ऐसे रखे हैं, किसी भी एंगल से अगर दो बराबर भाग हो जाते हैं तो वो रेडियल सिमेट्री कहलाती है। क्योंकि हम कॉर्डेट पढ़ रहे हैं, कॉर्डेट में बाइलेटरल सिमेट्री होती है। दूसरा ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। कैसे होते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक? ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है कि इनमें जब भ्रूण होता है, एम्ब्रियो बनता है या शुरुआत में एम्ब्रियो बनना शुरू होता है, तो उसमें तीन परतें बनती हैं। कौन कौन परत बनती है? एक्टो एक्टोडर्म, ऐसे बोलेंगे एक्टोडर्म, और फिर परत कौन सी बनती है? मीजोडर्म। कौन सी बनती है? मीजोडर्म। और फिर कौन सी बनती? इंडोडर्म। इंडोडर्म। तीन प्रकार की परतें बनती हैं, इसीलिए ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। एक्टोडर्म से कुछ अंग बनते हैं, मीजोडर्म से कुछ अंग बनते हैं, इंडोडर्म। इसकी पूरी की पूरी चर्चा हम अभी आपको एम्ब्रियोलॉजी पढ़ाए हैं, और एम्ब्रियोलॉजी का जो वीडियो है तो उसमें जब हमने गैस्ट्रुला पढ़ाया था, ध्यान रखिएगा गैस्ट्रुला में तीनों लेयर्स में एक्टोडर्म से कौन कौन से अंग बनते हैं, मीजोडर्म से कौन से अंग बनते हैं और इंडोडर्म, सारी चर्चा कर चुके हैं, देख लीजिएगा। ये चूंकि TGT PGT में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि एक्टोडर्म या पूछ देता है, मान लेते हैं पूछ दे हार्ट, हृदय किस लेयर से बनता है, इस तरह से क्वेश्चन पूछता है, या पूछ देगा कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो किस लेयर से बनती है, इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। दूसरा, ये यूसिलोमेट होता है, यानी सीलोम पाया जाता है। सीलोम इज द इंटेरोसिलोम। कैसा होता है? इंटेरोसिलोम।
इंटेरोसिलस होता है या इंटेरोसीलोम पाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा यूसीलोमेट होते हैं यानी कॉर्डेट में वास्तविक सीलोम पाया जाता है और जिसे हम इंटेरोसिलोम के नाम से जानते हैं। Organ level system, organ system level होता है। देखिएगा हमारे जितने भी कॉर्डेट्स होते हैं उनमें अंगों से बना शरीर होता है। जैसे एक हाथ अंग अलग है, नाक अंग अलग है, आंखें अंग अलग है, मुख अंग अलग है, पैर अंग, तो ये सब जुड़कर एक, जैसे मैं अपनी बात करूं तो एक पूरी हमारी बॉडी की संरचना का निर्माण हो गया। तो बस इसी तरह जितने भी कॉर्डेट्स होते हैं ऑर्गन ग्रेड सिस्टम होता है। इसी तरह आपने पढ़ा होगा सेलुलर ग्रेड सिस्टम, कोशिकी मतलब संगठन किसमें देखने को मिलता है और टिश्यू ग्रेड सिस्टम किसमें देखने को मिलता है। तो ये हम आपको जब प्रोटोजोआ से लेकर प्लेटीहेलमिन्थीस तक चले हैं तो सब ग्रेड हमने आपको पढ़ाए हैं, सारे वीडियो में आप वहां देखेंगे। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें, सर्कुलेटरी सिस्टम इसमें कैसा होता है तो क्लोज्ड प्रकार का होता है। जितने भी कॉर्डेट्स होते हैं उनमें सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज्ड होता है, क्योंकि इनमें जो रक्त बहता है वो आर्टरी और वेन के अंदर बहता है। Presence of ventral heart very very important, ये PGT 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था कि आ, आ, कॉर्डेट्स का मुख्य लक्षण क्या है, वहां एक ऑप्शन था वेंट्रल हार्ट, तो वेंट्रल हार्ट का पाया जाना या वेंट्रल हृदय का पाया जाना आ, ये करेक्टरिस्टिक फीचर्स है कॉर्डेट्स का। Blood is red due to the presence of haemocoel haemoglobin. कहता है कि जितने भी कॉर्डेट्स होते हैं उनमें जो ब्लड होता है या रक्त होता है लाल होता है, और वो लाल रक्त किसके कारण होता है तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग लाल होता है। Blastopore of gastrula become anus. देखिए हमने आपको जब एम्ब्रियोलॉजी पढ़ाया था तो इस तरह से हमने एक संरचना बनाई थी जिसको हमने कहा था ये गैस्ट्रुला है। ये क्या है? गैस्ट्रुला, ये बताया था हमने कहा था ये जो इसका छिद्र होता है इसे हम क्या किस नाम से जानते हैं, तो इसको हम ब्लास्टोपोर के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? ब्लास्टोपोर। और यही ब्लास्टोपोर जब भ्रूण बड़ा होता है तो लास्ट में ये एनस या गुदा का निर्माण करता है। क्या बनाता है? गुदा का। तो ध्यान रखिएगा वो सारे जीव जिनमें ब्लास्टोपोर एनस को बनाता है उन्हें ड्यूटेरोस्टोम कहते हैं। ऐसे जीवों को हम किसके नाम से जानते हैं? तो ऐसे जीवों को हम ड्यूटेरोस्टोम के नाम से जानते हैं। किसके नाम? ड्यूटेरो। तो ड्यूटेरोस्टोम समझ में आया। और ये क्वेश्चन बना है, ये स्टार लगाएंगे यहाँ, और ये क्वेश्चन PGT TGT में कई बार पूछा गया है कि ड्यूटेरोस्टोम कंडीशन किसमें देखने को मिलती है, तो हम आपको बता दें इकाइनोडर्मेटा में। किसमें? इकाइनो इकाइनोडर्मेटा में देखने को मिलती है। और इकाइनोडर्मेटा में कौन आता है? स्टार फिश। हम लोग क्या पढ़ते हैं? स्टार फिश या तारा मछली को पढ़ते हैं। इकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेटा ये दोनों एक ऐसे हैं जो ड्यूटेरोस्टोम होते हैं, अर्थात जिनका गैस्ट्रुला का जो ब्लास्टोपोर होता है वो पहले एनस बनाता है या गुदा बनाता है, वो सारे ड्यूटेरोस्टोम कहलाते हैं। दो तरह के शब्द आते हैं, कौन-कौन से शब्द आते हैं? तो एक आता है, देख लेते हैं दोनों को, सीलोमेट जो होते हैं या सीलोमेट जो इसमें सीलोम पाया जाता है, जो सीलोमेट जीव होते हैं जिनमें सीलोम पाया जाता है वो दो प्रकार के होते हैं, प्रोटोस्टोम्स और ड्यूटेरोस्टोम्स। ड्यूटेरोस्टोम्स दो तरह के जीव होते हैं। प्रोटोस्टोम्स क्या होते हैं? प्रोटोस्टोम्स का मतलब होता है जिनमें ब्लास्टोपोर, जिनमें देखना ब्लास्टोपोर, ब्लास्टोपोर क्या बनाए? माउथ बनाए, मुख बनाए, पहले मुख का निर्माण करे तो वो प्रोटोस्टोम कहलाते हैं। और जिनमें ब्लास्टोपोर, ध्यान रखिएगा, जिनमें ब्लास्टोपोर जो है वो किसका निर्माण करे? एनस यानी गुदा का निर्माण करे, यानी जहां से लेटरिन करते हैं उसका निर्माण करे, तो उसको बोलते क्या है? गुदा का निर्माण करे ब्लास्टोपोर, तो ड्यूटेरोस्टोम कहलाते हैं। प्रोटोस्टोम के एग्जाम्पल एग्जाम में खूब पूछते हैं, कौन कौन से हैं? तो एनिलिडा है, ध्यान रखिएगा क्या है? एनिलिडा है। दूसरा क्या है? दूसरा आर्थ्रोपोडा है, आर्थ्रोपोडा है। और तीसरा एग्जाम्पल क्या है? तो मोलस्का है, मोलस्का। ये तीन एग्जाम्पल हैं जो प्रोटोस्टोम्स कहलाते हैं। स्टार लगा लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एग्जाम में सीधे क्वेश्चन पूछता है कि इनमें से प्रोटोस्टोम्स कौन सा है, तो ध्यान रखिएगा मोलस्का, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा प्रोटोस्टोम्स है। ड्यूटेरोस्टोम में अभी हमने एग्जाम्पल बताया था, क्या है इसके एग्जाम्पल? तो हमने बताया था कि कौन कौन है, तो इसके एग्जाम्पल है इकाइनो, इकाइनो डर्मेटा, और एग्जाम्पल क्या है? तो इकाइनोडर्मेटा के अलावा कॉर्डेटा, ये दो एग्जाम्पल हैं। तो ये क्या है? ड्यूटेरोस्टोम्स है। तो समझ गए होंगे प्रोटोस्टोम्स और ड्यूटेरोस्टोम्स क्या होते हैं। अच्छा, थोड़ा सा और जानकारी दे दें, ये उदय कहाँ से हुआ, अब चूंकि बात चली है तो दूर तलक जाएगी, तो थोड़ा सा हम एक आपको चार्ट बना दें तो मुझे लगता है चीजें ज्यादा समझ में आएंगी। और वो चार्ट, हाँ, तो अगर हम जीवों को देखेंगे तो जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, देखिए दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं प्रोटोजोअन्स, ए सेलुलर बोल सकते हैं या यूनिसेलुलर, सॉरी पहले होते हैं यूनिसेलुलर, एक कोश की जीव, और दूसरे होते हैं मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर सेलुलर। ये हो गए एक कोश की जीव, एक कोशिकी जीव, और ये हो गए बहुकोशिकी, बहुकोशिकी, ऐसे लिख सकते हैं, बहुकोशिकी। तो यूनिसेलुलर में क्या आते हैं? तो प्राय आते हैं प्रोटोजोआ। क्या आते हैं? प्रोटोजोआ आते हैं, ध्यान रखिएगा। मल्टी सेलुलर को फिर दो भागों में बांटा गया, तीन भाग ले लेंगे इसके। तीन भाग कौन है तो देख लेते हैं तीनों भागों को, तो चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो पहले तीनों भागों में क्या है, पुअरली डिफाइंड टिश्यू लेयर्स, जिनमें क्या होता है, पुअरली डिफाइंड टिश्यू लेयर, यानी जिनमें टिश्यू लेयर ना के बराबर होती है, जैसे कि पोरीफेरा। पोरीफेरा में केवल सेल ग्रेड सिस्टम पाया जाता है। और मल्टी सेलुलर किसमें देखने को डिप्लोब्लास्टिक आते हैं। डिप्लोब्लास्टिक याद रखिएगा, ये बहुत क्वेश्चन पूछा, डिप्लोब्लास्टिक, ये इसलिए बता रहे हैं क्वेश्चन यहाँ से TGT पीछे में बहुत बनते हैं। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब जिनमें दो परतें पाई जा रही हो। कौन कौन सी परत पाई जा रही हो? अर्थात जिनमें, जिनके भ्रूण में एक्टोडर्म और इंडोडर्म पाई जा रही हो, दो परतें, इंडोडर्म, दो परतें पाई जा रही हो। इनके एग्जाम्पल क्या है, इनमें कौन से जीव वर्ग के आते हैं? तो इसमें जो जीव आते हैं वो नाइडेरिया आता है, नाइडेरिया या जिसे हम सीलेंट्रेटा बोलते हैं, क्या बोलते हैं? सीलेंट्रेटा। और दूसरा जो आता है टीनोफोरा, टीनोफोरा। ये दो ग्रुप आते हैं, नाइडेरिया जिसमें हाइड्रा वगैरह आता है, ओविलिया और इलिया आता है, और टीनोफोरा। ये डिप्लोब्लास्टिक है। सीधे सीधे क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में कि डिप्लोब्लास्टिक कौन है, तो नाइडेरिया के जितने सदस्य हैं अर्थात सीलेंट्रेट, नाइडेरिया का दूसरा नाम क्या है? सीलेंट्रेट, और दूसरा है टीनोफोरा। और तीसरे नंबर पे आते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक। क्या आते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब जिनमें तीन परतें होती हैं, एक्टो, मीजो और इंडोडर्म। इंडोडर्म, सब में डर्म लगा लेंगे, लगा लो डर्म, डर्म, ये हो गया डर्म। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक का अगर नेक्स्ट भाग करें, हम क्या करें, मान लेते हैं ये लिया हमने ट्रिप्लोब्लास्टिक, क्या लिया? ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक में आपको बता दिया। और इनमें सिमेट्री कैसी होती है? हरदम बाइलेटरल होती है, इसको भी ध्यान रखिएगा। कैसी होती है? बाई लेटरल सिमेट्री होती है, अभी बताया था, जिसमें एक ही एंगल से दो भाग आ, काट सकें। अच्छा, ट्रिप्लोब्लास्टिक में खास बात क्या है, अगर इनमें सीलोम की बात करें तो इनके तीन भाग होते हैं सीलोम के आधार पर, और सीलोम से क्वेश्चन बनता है, उसको भी ध्यान में दे लीजिएगा, फिर आगे चलेंगे। तो एक, एक आते हैं ए सीलोमेट, क्या आते हैं? ए सीलोमेट। ए सीलोमेट का मतलब होता है जिसमें सीलोम ना पाया जाए। ए मीन्स अनुपस्थित, सीलोमेट माने सीलोम, जिनमें सीलोम ना पाया जाए। और इसका एग्जाम्पल एग्जाम में अक्सर पूछते हैं कि ए, ए सीलोमेट कौन है, तो प्लेटी हेलमिन्थीस के जो सदस्य होते हैं, प्लेटी हेलमिन्थीस के जो सदस्य होते हैं वो सारे ए सीलोमेट होते हैं। फिर दूसरा आता है सीलोमेट, क्या आते हैं? सीलोमेट, जिनमें सीलोम पाया जाता है। सीलोमेट में क्या आते हैं, इनको दो भागों में बांटा गया है, कौन कौन? प्रोटोस्टोम्स, प्रोटोस्टोम्स बता दिया था, जिनमें माउथ फर्स्ट बनता है, माउथ फर्स्ट होता है, पहले मुख बनता है। और ड्यूटेरोस्टोम, ड्यूटेरोस्टोम्स जिनमें क्या होता है, एनस फर्स्ट बनता है, एनस फर्स्ट रहता है, पहले क्या बनता है, एनस बनता है। Sorry, F I R S T हो गया, F I R S T, यहां भी सही कर लीजिए, F I R S T first. क्या होता है, माउथ फर्स्ट बनता है और एनस फर्स्ट बनता है, ड्यूटेरोस्टोम। इसके एग्जाम्पल इकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेट्स, इसके एग्जाम्पल एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, ध्यान रखिएगा। बस इतना अगर याद कर लेंगे। और एक तीसरा आ, मतलब सॉरी, ये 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 थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है, इसको यहाँ लेके आइएगा और इसको थोड़ा सा यहाँ हम लोग डिलीट करेंगे। ये सीलोमेट के दो भाग हैं, प्रोटोस्टोम और ड्यूटेरोस्टोम। और जो इसका तीसरा भाग है, किसका, इसका जो तीसरा भाग है, ये तीसरा वाला भाग, यहाँ कलर ले लेंगे, तो जो इसका तीसरा भाग है वो तीसरा भाग क्या है, स्यूडो, स्यूडो मतलब झूठ मूठ का, स्यूडो सीलोमेट, तीसरा स्यूडोसिलोमेट। और स्यूडोसिलोमेट किसमें देखने को मिलता है, निमेटोहेलमिन्थीज में, निमेट निमेथेलमिन्थीज बोल सकते हैं, निमेटोहेलमिन्थीज, निमेथ हेलमिन्थीज, निमेटहेलमिन्थीज में देखने को मिलता है, निमेटोहेलमिन्थीज या निपै निमेथ निमेथेलमिन्थीज में भी देखने को मिलता है। एग्जाम अगर पूरा नाम लिखेंगे तो कहीं कहीं ये भी लिखा मिलेगा, निमेथेलमिन्थीज, प्लेटीहेलमिन्थीस में देखने को मिलता है स्यूडोसिलोमेट। यहां से लगभग अभी तक 15 क्वेश्चन TGT और PGT में बन चुके हैं। आपको जब पेपर सॉल्व कराएं उनमें आप देख लीजिएगा। ट्रिप्लोब्लास्टिक पूछ देता है तो पूछ देता है ट्रिप्लोब्लास्टिक किसमें देखने को मिलता है। एक देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ बना और कहता है सिमेट्री कैसी होती है, बाइलेटरल होती है। पूछ देता है ए सिलोमेट कंडीशन किसमें, कई बार पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लेटीहेलमिन्थीस। पूछ देता है ड्यूटेरोस्टोम्स में कौन सी जातियां आती हैं, तो एकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेटा आता है। प्रोटोस्टोम्स में कौन सी जातियां आती हैं, एग्जाम्पल खास पूछता है, तो मोलस्का और सॉरी पहले आता मोलस्का और एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा, ये तीन आते हैं। यहां से पूछ देता है। और फिर पूछ देता है स्यूडोसिलोमेट, तो ये सिलोमेट के कितने भाग है, प्रोटोस्टोम्स ये। और बकाया आपको यहां से ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं, सीधे सीधे पूछ देता है। डिप्लोब्लास्टिक में कौन आता है, तो नाइडेरिया और टीनोफोर आता है। पूछ देता है ट्रिप्लोब्लास्टिक किस से क्या बनता है, इस तरह से। इसलिए इसको बताया चूंकि काफी महत्वपूर्ण था, इसलिए ये कंफर्म ड्यूटेरोस्टोम और ये जो प्रोटोस्टोम्स है ये सारा आपको कंफर्म हो जाए, इसलिए इसको आपके साथ डिस्कस किया। फाइलम की बात करते हैं। फाइलम जो कॉर्डेटा है, कौन सा हम पढ़ रहे हैं, कॉर्डेटा जो कॉर्डेट्स फाइलम है, इसके दो भाग हैं। एक क्रेनिएटा, ध्यान रखिएगा, एक एक क्रेनिएटा और दूसरा है क्रेनिएटा, क्रेनिएटा, ध्यान रखिएगा, एक क्रेनिएटा और क्रेनिएटा। और एक क्रेनिएटा को PROTOCHORDATA बोलते हैं, PROTOCHORDATA बोलते हैं। और खास बात यह है कि केवल यही यही आपको पढ़ाना है, ये वाला एक क्रेनिएटा। और क्रेनिएटा और वर्टिब्रेटा, ये इसमें हमने आपको आ, कबूतर भी पढ़ाया था, इसमें हमने सारे पक्षी भी पढ़ा दिए जो आपके सिलेबस में, लिजार्ड भी पढ़ाया, सांप भी पढ़ाया, सब कुछ ये हम पढ़ा चुके हैं। केवल ये धोखे से छूट गया था आपका एक क्रेनिएटा और PROTOCHORDATA धोखे से छूट गया था, कल पकड़ में आया कि ये चीज छूटी हुई है, तो इसीलिए आज ये क्लास हम लेकर आए। तो हम बात करने वाले हैं एक क्रेनिएटा की। किसकी बात करने वाले हैं? एक क्रेनिएटा की। एक क्रेनिएटा अथवा PROTOCHORDATA की बात करने वाले हैं। एक क्रेनिएटा या PROTOCHORDATA होता क्या है, इसकी चर्चा करेंगे तो काफी महत्वपूर्ण रहेगा ये। तो हम आपको बता दें ये होते क्या हैं, कैसे कार्य करते हैं, किस प्रकार से ये अपने आप को, इनके लक्षण क्या हैं, तो इन सब का अध्ययन हम लोग आज करने वाले हैं एक क्रेनिएटा में। तो एक क्रेनिएटा का अगर मतलब समझें तो ए से होता है एब्सेंट होना, ए से क्या होता है, एब्सेंट होना या अनुपस्थित होना। और किसका नाम है, क्रैनियोन, क्रैनियोन बोल सकते हैं। ये क्रेनिएटा का मतलब किससे बना है, तो ये क्रेनियोन शब्द से बना, और क्रेनियोन मीन्स होता है हेड, जिनमें सर का अभाव होता है वो एक क्रेनिएटा कहलाते हैं। जो क्रेनिएटा है वो क्रेनियोन शब्द से बना है, जिसका मतलब हेड, अर्थात वो सारे जीव इसमें आते हैं जिनमें सर का अभाव होता है, ध्यान रखिएगा। और अगर प्रोटो को मतलब बात करें तो प्रोटो माने होता है फर्स्ट या प्रथम, और कॉर्डेट्स मीन्स होता है, यहाँ जो कॉर्डेट्स का शब्द लेंगे या कॉर्डी शब्द से बना है, किससे बना है? कॉर्डी। कॉर्डी का मतलब होता है क्या? रज्जु या रज्जु या नोटोकार्ड की बात करते हैं तो उसकी बात करते हैं। इसमें जितने भी जीव आते हैं, इसका पहले तो कुछ चीजें हम जान लेंगे। इसमें जितने भी जीव आते हैं लगभग सभी मैरीन होते हैं। कैसे होते हैं? लगभग सभी समुद्री होते हैं। इसमें जितने भी जीव आते हैं PROTOCHORDATA में लगभग समुद्र में पाए जाते हैं और स्मॉल होते हैं, हरदम छोटे होते हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा। और इनमें क्या क्या होता है? क्रेनियम अनुपस्थित होती है। इनमें जो क्रेनियम होती है, जैसे कि ये दिया हुआ है एब्सेंस, इनमें प्रायः क्या होता है? एब्सेंस होता है ऑफ क्रेनियम, क्रेनियम नहीं पाई जाती, और ब्रेन यानी इनमें मस्तिष्क भी नहीं पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। अर्थात क्रेनियम का अभाव होता है। ये जो सर के ऊपर का जो कपाल तंत्र है इसमें प्रायः इसका अभाव होता है। जबड़े तथा ब्रेन, जो जबड़े भी होते हैं वो भी अनुपस्थित होते हैं, इसको भी ध्यान में रखिएगा। दूसरा, Vertebrae and paired appendages absent. जो वर्टिब्री क्या होती है ऐसे लिख लेंगे, चूंकि स्कैन करने में हमें लगता है सही नहीं आया है। एंड पेयर्ड, एक्चुअली में हमारी बहुत बुरी आदत है कलर्ड पेन से लिखने की। हम जब आपके लिए नोट्स बनाते हैं तो एक तो नोट्स बनाने में मगन हो जाते हैं तो स्पीड में बनाते हैं, कभी हम रुच के नोट्स नहीं बनाते। तो देखना काटा फाटी नोट्स में हमारे बहुत मिलेगी, और कहीं इधर लिख देंगे कहीं उधर लिख देंगे। और एक जो तीस मिनट की आपको क्लास है, चालीस मिनट की हम क्लास देते हैं, उसके पीछे दो से तीन घंटे हम मेहनत करते हैं। पहले सारे क्वेश्चन देखते हैं कि किस किस लेवल के क्वेश्चंस आए हैं, फिर उनसे मैटर दसियों किताबों से आपको मैटर निकालते हैं और संकुचित निकालते हैं। हम ऐसा ऐसा नहीं, हम ऐसा भी कर सकते हैं कि आपको बोर्ड पे जैसे कोचिंग में पढ़ाया जाता, बोर्ड पे चित्र बना बना पढ़ाएं, तो क्लास दो घंटे की क्लास होगी और यही जितना हम आपको तीस मिनट, यही दो घंटे में यही चीज़ हम आपको बता पाएंगे। क्योंकि रुचि रुचि लिखना, फिर बनाना, फिर आपकी तरह मुखातिब होना, फिर बोलना, फिर बोर्ड पे आना, फिर धीरे धीरे बनाना, तो ना तो मेरे पास इतना टाइम रहता है चूँकि ऑलरेडी जॉब करते हैं तो टाइम तो इतना है नहीं, और ना मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग दो दो घंटे आप आ, मतलब क्लास को आ, थोड़ी देर और समझ लीजिए, मज़ा तभी आता है जब चालीस पैंतालीस मिनट की क्लास हो। जब बहुत बड़ी क्लास होती तो लेंदी होती है और थोड़ी देर में आप उभा उभा सांसी आने लगेगी और आप क्लास छोड़कर छोड़ देंगे। तो हम इस भी ध्यान रखते हैं कि आप जितनी देर क्लास पढ़ें इंजॉयमेंट के साथ पढ़ें, और और आप देखिएगा जितने भी हमारे ऐप पर मित्र हैं, हम पहले भी कह चुके हैं कि यही नोट्स ऐसे हैं जो बैतरणी पार लगाएंगे। ये नोट्स मतलब बहुत मेहनत के बाद आपको दिए जा रहे हैं। इनके नोट्स आप अपने क्रम से, चूंकि आपको क्लासेस मिल रही हैं और पूरा सिलेबस लेकर चल रहे हैं, तो उनको आप रजिस्टर बनाइए और सिस्टमेटिक नोट्स बनाते चलिए। मैं वादा करता हूँ इतने नोट्स से सिलेक्शन आपका श्योर हो जाएगा, क्योंकि हम उन सभी बिंदुओं को लेकर चल रहे हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं और उन सभी बिंदुओं को छोड़कर चल रहे हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं हैं। और हम आपको वो भी बता दें कि अगर आप TGT PGT के शिक्षक बनना चाह रहे हैं तो सात से आठ माह की प्रॉपर मेहनत, लगभग छः घंटे आप पढ़ेंगे तभी हो पाएगा। तो आप अगर हमारे साथ हैं तो हम इतनी संख्या में अगर चयन दे रहे हैं तो उसका मतलब ऐसा नहीं कि हवा में दे रहे हैं या कोई जुगाड़ है, कुछ नहीं है। क्या है, क्या आपको हम दो दो तीन तीन घंटे मेहनत करके नोट्स बिल्कुल मतलब जैसे नहीं कहते हैं पूरा मक्खन निकाल के दे रहे हैं। एक तो मक्खन दे रहे हैं, मक्खन के बाद सिर्फ आपको वो खाना है। रात को आपके साथ एक घंटे डिस्कशन कर रहे हैं, डेली ये आपका सिलेबस रूटीन में वहाँ डिस्कस भी करते हैं, जिससे आप न हुए भी पढ़ेंगे। तीसरा, कई सारे मित्र दिन भर क्वेश्चनिंग चलती रहती है जो डिस्कशन वाला ग्रुप है, तो आप इस तरह से ना चाहते हुए भी आप हमारे साथ पढ़ेंगे। अभी संडे को आप देख रहे हैं कि प्रैक्टिस सेट आ रहा है आपके लिए, तो ये ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो लगातार आपके साथ होती हैं। संडे को प्रैक्टिस सेट देते हैं, तो ये कोई ऐसा तो परिवार है इसलिए हम जी जान से लगे हैं। कोचिंग सेंटर हो तो फिर दिमाग भी उसी तरह हो कि बस क्लास ले लिया, पढ़ो चाहे ना पढ़ो, भाड़ में जाओ, कोई मतलब। यहाँ ऐसा नहीं, यहाँ टारगेट ये है कि मतलब मैक्सिमम लोग डॉक्टर नोट्स परिवार के ही Biology में हो, ये उद्देश्य लेके चल रहा है। अच्छा अच्छा, अब आता है कि जो कॉर्डेट्स था, ध्यान रखिएगा, कॉर्डेटा में से जो PROTOCHORDATA है, PROTOCHORDATA, तो PROTOCHORDATA के तीन भाग हैं। PROTOCHORDATA के कितने भाग? तीन, हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा। कितने भाग हुए? हेमिकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा और, तो अगर न समझ में आ रहा तो पुनः लिख लेते हैं, हेमिकॉर्डेटा और यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा और क्या आया, सिफेलोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा। तो ये तीनों भाग हमने आपको दे दिया। तो अब आ, बात आती है हेमिकॉर्डेटा में कौन आता है या इसमें कौन आता है, इस तरह से क्वेश्चंस उठते हैं कि किसमें कौन सा जीव आता है। तो हेमिकॉर्डेटा में ब्लैनोग्लासस आता है। हेमिकॉर्डेटा में क्या आता है? ब्लैनोग्लासस आता है। कौन आता है? ब्लैनोग्लासस।
आता है, ध्यान रखिएगा। कौन आता है? ब्लैनोग्लासस। यूरोकॉर्डेटा में हार्डमानिया आता है। कौन आता है? हार्डमानिया आता है। सिफेलोकॉर्डेटा में एम्फियोक्सस पढ़ना है हम लोगों को, एम्फियोक्सस का पढ़ना है। ये तीनों हमें पढ़ने हैं। तो अब हम पहला ले लेते हैं हेमिकॉर्डेटा क्या है, तो पहली चर्चा हम लोग कर लेते हैं हेमिकॉर्डेटा की। हेमिकॉर्डेटा क्या है इसकी चर्चा करते हैं। हेमिकॉर्डेटा तो नाम से ही पता चल रहा है, अगर आप नाम को ध्यान से पढ़ेंगे, हेमी माने होता है अर्ध, कॉर्डेटा मतलब होता है कॉर्डेट, तो वही है हेमी के इतने शब्द का अगर अर्थ लेकर चलेंगे तो इसका मतलब होता है हाफ, हाफ आधा। और कॉर्डी का मतलब क्या हुआ? कॉर्डेटा का मतलब किससे बना? कॉर्डी सबसे। और कॉर्डी का मतलब हमने बताया था कॉर्ड, कॉर्ड का मतलब समझते हैं रज्जु या जो नोटोकार्ड होता है उसकी बात करते हैं, यही बोला था। Notochord only in the anterior end, ये ऐसे जीव हैं हेमिकॉर्डेटा के अंदर वो जीव आते हैं जैसे मान लेते हैं ये है, तो इसके जो अग्रभाग में छोटी सी नोटोकार्ड पाई जाएगी या जो रज्जु है वो छोटी सी पाई जाएगी। और किस एरिया में पाई जाएगी? प्रोबोसिस एरिया में ही केवल पाई जाएगी, अगले भाग में, और छोटी सी पाई जाएगी एंटीरियर एंड में। तो ऐसे जीवों को हेमिकॉर्डेटा कहते हैं। Notochord is not homologous to the chordate. इनमें जो नोटोकार्ड होती है या रज्जु जो होती है वो कॉर्डेट्स की जो नोटोकार्ड होती है उसके समजात नहीं होती है। मतलब होती नोटोकार्ड है मगर जो वास्तविक कॉर्डेट है उनसे मिलती जुलती नहीं होती है, इसीलिए इस प्रकार की नोटोकार्ड को स्टोमेटोकार्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टोमेटोकॉर्ड के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं? स्टोमेटोकॉर्ड के नाम से जानते हैं। इसको भी ध्यान में रखिएगा, स्टोमेटोकॉर्ड के नाम से जानते हैं। तो मुझे नहीं लगता है कोई समस्या होगी। किसके नाम से जानते हैं? स्टोमेटोकॉर्ड के नाम से जानते हैं। तो समझ गए होंगे स्टोमेटोकॉर्ड ये होमोलोगस नहीं होती है। इनकी जो बॉडी होती है, इनका जो शरीर होता है तीन भागों में बटा होता है, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक। कितने भागों में बटा रहता है? प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, तीन भागों में बटा रहता है। कितने भागों में बटा रहता है? तीन भागों में। कौन कौन सी? प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, तीन भागों में बटा रहता है। और इसमें आता क्या है? तो इसमें आता है ब्लैनोग्लासस आता है, जिसे हम ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्लैनोग्लासस कितने भागों में बटा है? तीन भागों में, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, जिनको हम एक्रोन वर्म के नाम से जानते हैं। ब्लैनोग्लासस को किसके नाम से? एक्रोन वर्म, या दूसरा नाम इसका क्या है? टंग वर्म। यहीं से एक क्वेश्चन पूछ देते हैं, टंग वर्म किसको बोलते हैं या एक्रोन वर्म बोलते हैं, उसमें एक ऑप्शन होगा ब्लैनोग्लासस, उसको लगाते हैं। ब्लैनोग्लासस के लार्वा को टर्नेरिया लार्वा के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं? टर्नेरिया लार्वा के नाम।
अब हमारी कल जो क्लास होगी वो होगी ब्लैनोग्लॉसस के ऊपर होगी और कल हम लोग ब्लैनोग्लॉसस को पढ़ेंगे और बिल्कुल उन्हीं बिंदुओं को पढ़ेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो। चूंकि हम पहले भी कह चुके हैं कि डॉक्टर नोट्स परिवार बिल्कुल फिल्टर मटेरियल देता है, घंटों मेहनत, दो दो चार चार घंटे मेहनत करके नोट्स बनाने पड़ते हैं, तब सिर्फ वही मैटर देता है जिसको बिल्कुल आपके लिए आ, मतलब मतलब बोल सकते हैं कि जस्ट लाइक क्रीम, ना कि कुछ भी आलतू फालतू देते हैं और आपका सिलेक्शन श्योर होगा। हमने अगर इतने सिलेक्शन सत्तर TGT में दिए हैं, अच्छे से अच्छे कोचिंग संस्थान इतने सिलेक्शन नहीं दे पाता है। PGT में चौदह पंद्रह सिलेक्शन अच्छे से अच्छे संस्थान नहीं दे पाते हैं, तो एक दो हो जाते हैं तो बहुत बाबाही लूटते हैं और हमने थोक के भाव दिए हैं। अगर कोई भी समस्या है तो आप हमें टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं, doctor notes biology official group. आप वहां बच्चों से बात करिए, हम अपना प्रचार स्वयं नहीं करते। हाँ, हम ये मानते हैं कि आपका प्रचार आपके छात्र या आपके जो मित्र हैं, आपसे जुड़े हुए हैं, जो सफल हुए हैं, वही करते हैं। बहुत सारे मित्र सजेस्ट करते हैं कि आप डॉक्टर नोट्स परिवार को ज्वाइन कर लें, चूँकि एक नॉन प्रॉफिट संस्था है और इस तरह की संस्था है जो आपका सिर्फ आपको गवर्नमेंट जॉब में देखना चाहता है, Biology में या ASSISTANT PROFESSOR में करियर बनाना चाहते हैं तो आप जुड़ें। इसी के साथ नमस्कार।